नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में। आज के वीडियो में हम गर्भ में लड़का होने के कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में जानेंगे जो कि आपको प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से लेकर नौवें महीने तक सिर से पैर तक अपने शरीर में नजर आती हैं। अगर आप समय रहते इन लक्षणों को अपने शरीर में समझ लेते हैं तो आप भी कंफर्म कर सकते हो कि आपके घर में पल रहा शिशु लड़का है या लड़की। क्योंकि फ्रेंड्स, जैसे ही कोई भी महिला कंसीव करती है, माँ बनने वाली होती है, तो उसके शरीर में बदलाव आना शुरू हो जाते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान किए जाने वाले बदलावों में से कुछ बदलाव तो ऐसे होते हैं जिन्हें आप खुद करते हो, जिससे कि आपके गर्भ में पल रहे बच्चे को किसी तरह का कोई नुकसान ना हो। जैसे कि आपको, जैसे कि आप अपने चलने के तरीके को बदल लेते हैं, तेज तेज चलना बंद कर देते हैं, आप अपने खाने पीने के तरीके को एकदम से बदल ले। पहले आप कुछ और पहनते थे, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान जो चीजें आपके लिए कंफर्टेबल है वही कपड़े आप आजकल पहन रहे हो। इसी तरह के कुछ ऐसे बदलाव हैं जो कि प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में अपने आप ही आने लग जाते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी का समय आगे बढ़ता है तो आपके शरीर के कुछ अंग एकदम से बदल जाते हैं। जैसे कि आपके ब्रेस्ट का साइज बदल जाता है, ब्रेस्ट के निप्पल्स का रंग बदल जाता है, आपकी आंखों का रंग बदल जाता है, आपकी नाक मोटी हो जाती है, आपके चेहरे पर, हाथ पैरों में सूजन आने लग जाती है, आपके पेट का साइज एकदम से अलग हो जाता है। कुछ महिलाओं का पेट बहुत ज्यादा बढ़ता है तो कुछ महिलाओं का पेट बहुत कम बढ़ता है। आपके चलने के तरीके में काफी सारा अंतर आ जाता है, आपके पैर की एड़ियों में एकदम से अंतर आ जाता है। तो ऐसे कुछ बदलाव हैं जो कि आपके शरीर में प्रेगनेंसी के दौरान खुद से ही होने लग जाते हैं। और इन्हीं बदलावों को देखकर हमारी बुजुर्ग महिलाएं और कुछ अनुभवी लोग अपने अनुमान लगाना शुरू कर देते हैं कि आपको 100% बेटा ही होगा या फिर बेटी ही होगी। और फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि उनके जो अनुमान होते हैं वो पूरी तरह से गलत होते हैं। हालांकि इन अनुमान का कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, लेकिन काफी सारे केसेस में ये सही भी साबित हो जाते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये 100% सही हो, ये कई केसेस में गलत भी साबित हो जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग, जैसे कि कुछ अनुभवी लोग 100% श्योर होकर बोल देते हैं कि आपको 100% बेटा ही होगा, लेकिन कई सारे केस यानी 1% केस ऐसे भी हैं जिनमें लड़के की जगह लड़की या फिर लड़की की जगह लड़का भी हो जाता है, क्योंकि इनका वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है और साइंटिफिक रीजन इसका ये है कि प्रेगनेंसी के जो सिम्टम्स होते हैं वो एकदम से अलग-अलग होते हैं। यानी कि हर एक महिला की प्रेगनेंसी अलग-अलग होती है और उसके प्रेगनेंसी की जो सिम्टम्स होते हैं वो भी पूरी तरह से अलग होते हैं। इसीलिए इनमें कोई सिमिलरिटी नहीं होती है, तो कई केसेज में सही भी होते हैं तो कई केसेज में गलत भी होते हैं। इसी तरह के कुछ बदलावों के बारे में अब हम आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, इसीलिए वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे प्रेगनेंसी से रिलेटेड ऐसी ही जानकारी आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला संकेत है बालों की चमक। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान आपने अपने आसपास रहने वाली कुछ गर्भवती महिलाओं को देखा होगा कि जैसे ही उनकी प्रेगनेंसी का समय थोड़ा-थोड़ा करके आगे बढ़ता है तो कुछ महिलाओं के पहले बाल एकदम से चमकदार थे, शाइनिंग करते थे, वो अभी बेजान रूखे सूखे से हो गए हैं। और जिन महिलाओं के बाल पहले एकदम से रूखे सूखे बेजान एकदम झाड़ जैसे थे और अभी उनके बाल एकदम से शाइन करने लग गए हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि हमारे अनुभवी लोग बताते हैं कि जिन महिलाओं के घर में लड़का होता है ना, तो उनकी जो सुंदरता होती है वो कम हो जाती है, यानी कि उनके बालों की जो चमक है वो एकदम से चली जाती है, बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, बाल रूखे सूखे हो जाते हैं, बेजान हो जाते हैं। वहीं जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है उनके बाल एकदम से शाइन करने लग जाते हैं। दूसरा संकेत है आंखों का रंग। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान शायद आपने ऑब्जर्व नहीं किया होगा, लेकिन कई सारी महिलाओं के आंखों का रंग एकदम से बदल जाता है। यानी कि कुछ महिलाओं की आंखें जो पहले एकदम से सफेद थी, लेकिन प्रेगनेंसी का समय आगे बढ़ते बढ़ते उनकी आंखें एकदम से पीली होने लग जाती हैं। वहीं कुछ महिलाओं की आंखें एकदम से सफेद यानी कि क्लियर हो जाती हैं। तो ऐसा इसीलिए होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान जिन गर्भवती महिलाओं के घर में लड़का होता है उनकी आंखें एकदम से साफ रहती हैं, और जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है तो जैसे जैसे उनकी प्रेगनेंसी का समय आगे बढ़ता है उनकी आंखों में हल्का पीलापन आने लग जाता है। तीसरा लक्षण है नाक। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती महिलाओं की नाक पहले की अपेक्षा अभी एकदम से मोटी हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में लड़का होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। चौथा संकेत है स्किन का रंग। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे जैसे प्रेगनेंसी का समय आपका आगे बढ़ता है तो कई बार कुछ गर्भवती महिलाओं की स्किन एकदम से शाइन करने लग जाती है, यानी कि चेहरा उनका ग्लो करने लग जाता है। वहीं कुछ महिलाओं की दूसरी तिमाही आते आते उनके चेहरे पर पहली तिमाही तक तो एकदम से चमक रहती है, ग्लो रहता है, लेकिन फिर धीरे धीरे करके उनके चेहरे की चमक, उनकी स्किन की चमक एकदम से चली जाती है, रूखी सूखी बेजान सी हो जाती है, चेहरे पर झाइयां आ जाती हैं, पिंपल्स आ जाती हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा माना जाता है कि घर में अगर लड़का होता है ना तो उन गर्भवती महिलाओं की स्किन की जो ग्लो है, जो चमक है, वो एकदम से चली जाती है। उनके चेहरे पर पिंपल्स, झाइयां आना शुरू हो जाती है और उनकी जो स्किन है वो रूखी रूखी सी एंड ड्राई रहने लग जाती है। और जिन गर्भवती महिलाओं के घर में लड़की होती है उनकी स्किन एकदम से शाइन करने लग जाती है, यानी कि धीरे धीरे जैसे ही प्रेगनेंसी का समय आगे बढ़ता है उनका चेहरा ग्लो करने लग जाता है। पांचवा संकेत है पेट का आकार। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान आपने भी देखा होगा कि कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जिनका पेट बहुत कम बढ़ता है, लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी भी हैं जिनका प्रेगनेंसी के दौरान पेट बहुत ज्यादा बढ़ता है। ऐसा इसीलिए होता है कि जिन गर्भवती महिलाओं की हाइट ज्यादा होती है तो उनका पेट थोड़ा कम बढ़ता है। ऐसा इसीलिए होता है कि उनके घर में उनके बच्चे को विकास करने के लिए, हाथ पैर फैलाने के लिए, ग्रो करने के लिए काफी जगह मिल जाती है। लेकिन जिन महिलाओं की हाइट कम होती है तो उनके घर में पल रहे बच्चे को अपने विकास करने के लिए जगह नहीं मिलती है, जिसकी वजह से उनका पेट आगे की तरफ बढ़ने लग जाता है। लेकिन हमारी बुजुर्ग महिलाएं या अनुभवी लोग ऐसा मानते हैं कि जिन गर्भवती महिलाओं के घर में लड़का होता है ना तो उनका पेट आगे की तरफ ज्यादा बढ़ता है और वो नीचे की तरफ लटक जाता है, फुटबॉल के आकार का एकदम से गोल लगता है। वहीं जिन गर्भवती महिलाओं के घर में लड़की होती है उनका पेट कम बढ़ता है, यानी पेट एकदम से चपटा सा रहता है, उनके जो कूल्हे हैं, कमर है, वो एकदम से मोटी हो जाती है। छठवां संकेत है नाभि का अंदर या बाहर होना। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसा कई सारे लोग मानते हैं कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान जिन गर्भवती महिलाओं की नाभि उभर कर आठवें नौवें महीने के दौरान बाहर आ जाती है तो ऐसी कंडीशन में लड़का होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। वहीं जिन महिलाओं की नाभि एकदम अंदर की तरफ रहती है तो ऐसी कंडीशन में लड़की होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। घर में जो लड़की का स्थान होता है ना, वो आपके पेट के राइट साइड में होता है और अक्सर जो लड़का होता है वो नाभि के आसपास ही रहता है। वहीं जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है तो लड़की का स्थान जो होता है ना, वो आपके पेट के बाईं तरफ होता है और ऊपर की साइड में होता है। तो अगर ऐसी कंडीशन में लड़की का विकास हो रहा होता है, यानी घर में पल रहे बच्चे का विकास कर रहा होता है, तो उसका दबाव आपकी नाभि पर नहीं पड़ता है और नाभि आपकी पहले जैसी थी वैसी अभी भी बनी रहती है, यानी कि उसमें कोई भी बदलाव नहीं आता है। सातवां संकेत है नाभि लाइन। जी हाँ फ्रेंड्स, कई सारी महिलाओं को आपने देखा होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान उनकी जो नाभि लाइन है वो उनकी प्राइवेट पार्ट से लेकर नाभि तक तो एकदम सीधी जाती है, लेकिन नाभि से थोड़ा सा टेढ़ी होकर ब्रेस्ट तक टेढ़ी होकर चली जाती है। वहीं कुछ महिलाओं की नाभि पर बनने वाली जो लाइन है वो नाभि के ठीक बीचों बीच एकदम सीधी जाती है। वहीं कुछ महिलाएं ऐसी भी हैं जिनकी नाभि पर कोई लाइन बनती ही नहीं है और कुछ महिलाएं ऐसी हैं जिनकी पेट पर नाभि लाइन आधी अधूरी बनती है, यानी कि प्राइवेट पार्ट से नाभि तक तो लाइन बनती है लेकिन उससे ऊपर कोई भी लाइन नहीं बनती है। तो फ्रेंड्स, ऐसा माना जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान जिन गर्भवती महिलाओं के घर में लड़का होता है तो उनकी प्राइवेट पार्ट से जाने वाली जो लाइन है वो उनकी नाभि के ठीक बीचों बीच एकदम से सीधी जाती है। वहीं जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है उनकी नाभि से जो लाइन जा रही होती है वो थोड़ी सी टेढ़ी हो जाती है, यानी कि नाभि तक तो सीधी होती है लेकिन नाभि पर से थोड़ी सी टेढ़ी होकर फिर ऊपर की तरफ चली जाती है। तो फ्रेंड्स, ये है कुछ संकेत जिन्हें प्रेगनेंसी के दौरान अपने शरीर में समझकर आप अनुमान लगा सकते हो कि आपके घर में पल रहा शिशु Baby boy है या फिर बेबी गर्ल। वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान किए जाने वाले ultrasound या sonography की मदद से ही गर्भ में पल रहे बच्चे के जेंडर का जांच की जा सकती है, लेकिन जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे देश में गर्भ में पल रहे बच्चे के लिंग परीक्षण करना कानूनन अपराध है। इसीलिए मेरा चैनल या फिर मेरा वीडियो ऐसे किसी भी तरह के genderprediction को बढ़ावा नहीं देता है। मैं केवल प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं के, जैसे कि वो अपने आसपास अपने अड़ोस पड़ोस में जाती हैं या किसी से मिलती है तो उनके मिलने जुलने वाले लोग उनके शरीर में आ रहे बदलावों को लेकर जेंडर प्रेडिक्ट करने लग जाते हैं कि आपको लड़का ही होगा, कि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आपको लड़की ही होगी। और इन सारी बातों को लेकर प्रेग्नेंट लेडीज बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेने लग जाती हैं कि क्या पता उनको लड़का होगा कि लड़की होगी। तो मेरे वीडियो में मैं अपने अनुभव पर आधारित, यानी मुझे Baby boy है तो मेरे Baby boy के टाइम पर मुझे क्या सिम्टम्स महसूस हुए थे और अनुभवी लोग प्रेग्नेंट महिलाओं के लक्षणों को देखकर, बदलावों को देखकर क्या आइडिया लगाते हैं, क्या अनुमान लगाते हैं, इन्हीं सारी चीजों को आपके साथ शेयर किया है, जिससे कि प्रेगनेंसी में आपको काफी हेल्प मिले और आपको किसी भी तरह के स्ट्रेस का सामना ना करना पड़े। आप अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको हेल्पफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फ्रेंड्स मुझे कमेंट में बताना ना भूलें कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।